नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है या कैसे टू यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आप आज की इस वीडियो के मादिम से मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि अगर आप यहाँ पर अपने पैन कार्ड में किसी भी तरीके के करेक्शन को करना चाहते हैं चाहे वो नेम का करेक्शन हो एड्रेस का करेक्शन हो या फिर किसी और भी तरीके का करेक्शन हो चाहे वो डेट आव बर्थ का हो तो यहाँ पर कैसे आप यहाँ पर घर बैटे अपने मुबाइल फोन की मदब से इन सारे करेक्शन को ऑनलाइन यहाँ पर गौर्मेंट की है तो उसे आपर आज का वीडियो काफी मज़दार नौलेजफुल होने वाला है तो उससे पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को एक लाइक कर लेना है जिसके बाद आपके सामने पहला ही वेबसाइट दिखाई देगा www.onlineservices.nsdl.com तो simply आपको इसी वेबसाइट पर चले आना है इस पर टैप करके जिसके बाद आपके सामने www.onlineservices.nsdl.com का एपर ओफिचिल वेबसाइट ओपन हो जाएगा अब दोसे यहाँ पर दिखिए आपको अपने पैन कार्ड में करेक्शन करना है जिसके लिए आपको एप्लिकेशन टाइप का आप्शन मिलेगा पहला ही देखने के लिए इस पर आपको टैप करना है यहाँ आपको चेंज और करेक्शन इन एक्जिटिंग पैन कार्ड वाले यहाँ पर ओप्शन को सिलेक करने के लिए इसके आपको इंडिवीजूल यहाँ से सिलेक कर लेना है जिसके बाद नीचे की तरफ आपको आना है यहाँ पर आपको applicant information भरना होगा यानि कि वो information जिसका आप यहाँ पर pen card update करना चाहती है उसका यहाँ पर pen card detail आपको देना है इसमें सबसे पहले आपको यहाँ पर title select कर लेना है जिसके बाद आपको last name इंटर करना है यानि कि surname फिर first name उसके बाद अगर कोई middle name है अपना अगर उसमें कोई register नहीं है तो कोई दिकत की बात नहीं है आपके mobile में जो भी mail ID है वो आप दे सकते हैं उसके बाद आप mobile number आपको simply enter कर देना है mobile number भी आप अपना दे सकते हैं कोई जरूरी नहीं कि pen card में जो mobile number link हो वही आपको देना है जिसके बाद यहाँ पर citizen of India पूछा जाएगा तो यहाँ पर आपको yes करना है जिसके बाद नीचे की तरफ आपको fan number इंटर करना है उसके बाद agreement को आपको कुछ इस तरीके से टिक करके accept कर लेना है तो नीचे की तरफ जो capture code दिखाई दे रहा है आपको simply box में इंटर करके आपको यहाँ पर submit का option दिखाई देगा इस वर आपको simply tap कर देना है जिसके बाद दोस्तों आप लोगों के सामने कुछ इस तरीके का interface आएगा जहाँ पर आपको दिखी एक token number generate हो जाएगा यहाँ पर आपको token number दिखाए देगा तो आप चाहें तो इसे screenshot के जरीए phone में save कर सकते हैं मालनी जी in case आप यहाँ पर page से बाहर चले आते हैं तो इसी token number की मदद से यहाँ पर आप page में वापस आ सकते हैं तो यहाँ पर आपको continue with pen application form का नीचे option देखने के मिलता है इस पर आपको simply tap कर देना है जिसके बाद दोस्तों आप लोगों की सामने आप दिखे कुछ इस तरीके का interface open हो जाता है जहाँ पर आपको दिखे कोई भी अगर आप data fill up करते हैं आपको save draft पर हर बार क्लिक करना हर प्रोसेस पर आपको save draft पर क्लिक करना है तो page refresh हो जाने वाला है तो यहाँ पर दीखे अब आपको नीचे की तरफ आना है पहला option दिखाई देगा submit digitally through ekyc e sign paperless तो आपको इसे ही यहाँ से सिलेक करके रखना है क्योंकि हम बिना किसी paper गित्रों आपर इन सारे process को करने वाले हैं तो यहाँ पर अब हमें नीचे की तरफ आना है यहाँ पर दीखिए आपको पूछा जा रहा है whether physical pen card is required तो यहाँ पर आपको yes select करके रखना है उसके बाद नीचे की तरफ आपको आना है यहाँ पर आधार नंबर only for individual है यहाँ पर मांगा जा रहा है तो आपको यहाँ टिक करना है यह 9RE782YF उसके बाद आपको यहाँ पर लास्ट के चार अंको के आधार कार्ड को यहाँ पर इंटर कर देना है उसके बाद I hereby agree that my photograph as available in Aadhaar shall be printed on the pen card इसका मतलब हो जाता है कि आप चाहते हैं कि आपके आधार कार्ड में जो आपका फोटो है वही आपके यहाँ पर pen card में print हो करके आए अगर आप चाहते हैं इसा तो आप yes कर सकते हैं नहीं चाहते हैं तो आपको यहाँ पर no select कर लेना है select कर लेने के बाद अब आपको नीचे की तरफ आ जाना है यहाँ पर आपको कुछ भी fill-up नहीं करना है full name of applicant यहाँ पर मांगा जारा है अगर आपके name में कोई भी changes करना है तो आप यहाँ से changes कर सकते हैं आप वही changes यहाँ पर लिखने वाले आपको इस बात का ध्यान देना है यहाँ पर आपको टिक कर देना है उसके बाद नीचे की तरफ आपका data of birth अगर कुछ गरबड है यहाँ यहाँ से आप data of birth भी change कर लेंगे आपको इस बात का ध्यान देना होगा यहाँ से इसे भी टिक कर लेना है फिर आपको यहाँ से gender select करना होगा यहाँ से simply आपको gender select कर लेना जो भी यहाँ पर टिक इसे भी कर देना है उसके बाद आप यहाँ पर दिखिए अगर photo mismatch हो गया ह है उसके बाद नीचे की तरफ आना है यहाँ पर फादर details देखी मांगा जारा है मदर डीटेल मांगा जारा है तो वह आप यहाँ पर इंटर कर दीजिक आ हैं तो नहीं भी करेंगे कोई problem नहीं है मदर करना है जिसके पाथ आपको नेक्सबाल में आपको जैसे आप जाएए यहाँ पर दिखें, आपको दिखाई देगा, आप रेसिडेंस पर चाते हैं, यहाँ पर आपका pen card डिलिवर हो या फिर office address पर, वह आपको आपको यहाँ से टिक करना है, जिसके बाद आपको कुछ भी फिलप यहाँ पर नहीं करना है, आपको सीधा नीचे की तरफ आना है, औ उसके बाद mention order permanent account number यहाँ पर देखें मांगा जा रहा है, pen number, आपको इसमें कुछ भी इंटर नहीं करना है, simply आपको next वाले option पर टैप कर देना है, जिसके बाद नीचे की तरफ आपको आना है, यहाँ पर आपको simply अपना name इंटर करना है, उसके बाद आपको यहाँ पर दे himself, herself, यहाँ पर किसी और के लिए, यहाँ पर आपको वो select करना है, जिसके बाद आपको नीचे की तरफ आपको number of document मांगा जा रहा है, तो यहाँ पर हम सर्फ एक ही document आधार काट दे रहे हैं, तो आपर हम एक लिक देंगे, इसके बाद आपको प्लेस पूछा जा रहा है, त दिखाई देगा, पेज, वहाँ पर आपको simply payment कर देना है, यहाँ पर एक वीक के अंदर अंदर आपके पर pen card में जो भी आपने आपर correction कराया है, वो सारी चीजे correction हो करके आपको मिल जाने वाली है, अब दूसरे आपर अगर आप sign update कर रहे हैं, या फिर आप अपना photo update कर रह दोस्तों कुछ इसी तरीके से आप यहाँ पर घर बैठे, अपने mobile phone की मदद से अपने pen card में किसी भी तरीके के correction को easily यहाँ पर कर सकते हैं, दोस्तों उमीद करता हूँ आप सभी को आज का वीडियो जुरू पसंद आया होगा, दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा ल च्छाइटरम